हेलो दोस्तों मैं हूँ परदीब गोयत और आप देख रहे हैं पीएस वैले तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो होने वाला है वो होने वाला है फिरोज साह कोटला फोर्ट के उपर जो की दिल्ली गेट मैट्रो स्टेशन के पास पढ़ता है सबसे नजदीकी जो मैट्री इस रोमान चक सफर को सुरू करते हैं और जानते हैं किले के इतिहास को दोस्तों इस किले को बनाने के पीछे जो सबसे बड़ा रीजन था वो था पानी की कमी यह दोस्तों तुगलगा बाद फोर्ट आपने सुना हुआ जो तुगलगा बाद फोर्ट वो फिरोज सा तुगलग नहीं बनाया था और वहां पर फिरोज सा तुगलग ने अपनी रा ऐसा किला जिसका नाम तक लोगों को याद नहीं जहाँ पर जाना तक लोग पसंद नहीं करते ऐसा किला जिसे फिरोज साहर तुगलक ने बड़े चाव से युम्ना नदी के किनारे पर बनवाया पानी की किलत को दूर करने के लिए फिरोज साहर तुगलक ने यहाँ पूरा सहर बसाया जिसे फिरोजाबाद के नाम से जाना जाता था इस किले में मस्जिदों महलों और मदर्शों और बहुत सारे समारकों को बनवाया और साथ में बागबगी चोसे इसकी खुबसूर्थी को और भी बढ़ा दिया लेकिन आज महल के नाम पर सिर्फ खंडर है दोस्तों इस जगह की स्थानिये लोगों के बीच में बहुत ज्यादा मानता है यहां पर स्थानिये लोग बहुत आते हैं और उनका मानना है कि यहां पर जिन आते हैं सवरग से जो उनकी इच्छाओं को पूरा करते हैं जो भी मननत हम यहां पर मांगते हैं वो पूरी होती यही लोगों का यहां पर मानना है और दोस्तों जहां पर विश्वास और आस्था की बात होती है वहां पर कोई भी सवाल उठाना कोई भी बात करना बहुती तुछी बात लगती है तो उसके उपर हम बात नहीं करेंगे तो दोस्तों लेकिन किला काफी खुब सूरत है फिरोज सहा कोटला किले को लोगों की मनो कामनाव को पूरा करने वाले जिनों के किले के रूप में भी जाना जाता है कथाओं के अनसार माने तो यहां जिन सीधे सवरग से आते हैं और सच्चे सही इनसानों दोवारा की गई दुआओं और मननतों को पूरा करते हैं कथा चोकाने वाली है लेकिन उपर वाले के परती की गई आस्था और विश्वास को नजर अंदाज नहीं किया जा सकता क्योंकि सभी लोग बोलते भी हैं और मानते भी हैं कि जहां दवा काम करना बंद कर देती है वहां दुआ का असर जादा होता है और दोस्तों आप जो मेरे पीछे जगया देख पारे हैं इसे फिरोजसा तुगलक ने स्पेसली बनाया था इस स्थम्ब को स्थापित करने के लिए इसी लिए इस इमारत को यहां पर बनाया गया है फिरोजशा तुगलक ने मोर्यकाल के इस स्थम्ब को स्थापित करने के लिए एक समारक रूपी इमारत बनवाई और इसे हवा महल कहा जाता था इस स्थम्ब को अमबाला से लाया गया फिरोजशा के इस किले को फिरोजशा का महल बताया जाता है जो एक एनियमित बहु भुज अकार में बनाया गया है किले के पूरो में युमना नदी है अब यह किला जादातर बरबाद हो चुका है नश्ठ हो चुका है और प्रवेश और निकास द्वार तो बिलकुल ही तूट चुके हैं लेकिन किले में असोक्षतंब जामी मस्जिद और बावली जैसी कई चीजे अभी भी सही स्थीति में है जो लोगों के लिए एक आकर्शन का केंदर बनी हुई है और मस्जिद में भी काफी जादातर जो प्रातना कक्स है वो तूट चुके हैं लेकिन इस जामी मस्जिद का जो प्रांगन है वो अभी भी सही स्थीति में है किला काफी सुंदर और भव्य था लेकिन आज हमें जो दिखाई पड़ता है वो सिर्फ इसका एक हिस्सा मात्र है इससे ज़्यादा कुछ नहीं कभी जहां लोगों की चहल पहल और हल चल हुआ करती थी आज वहां पर एक खामोशी का सिर्फ बसी रहा है क्योंकि वक्त किसी के साथ नहीं चलता किसी के साथ नहीं रुकता दोर बदलता जाएगा और इतिहास सिर्फ एक कहानिया बन कर रह जाएंगी और दोस्तों मेरे को ऐसा लग रहा है कि आज पूरे दिन में इस किले की एक ही टिकट कटी है और वो भी मेरी क्योंकि मेरे को मेरे इलावा यहां पर आज कोई भी विजिटर नहीं दिखाई दे रहा है हाँ पर आज मेरे को कोई भी एक इनसान ऐसा नहीं लगा है हाँ थोड़ी पुलिस मौजूद है बस बाकी हाँ पर ऐसा आज कुछ भी नहीं है दो तो बिल्कुल खाली पड़ा है लेकिन ये किला जैसा भी था जो भी था वो तो इतिहास में दर्ज है लेकिन इतिहास तभी बोलता है जब हम उसे जानना चाहते हैं सस्तो यही है कि फिरोजशाह द्वारा बनाई गई अनगिनित इमारते हैं जिनकी देखबाल ना होने के बाद भी अपना अस्तित्व बचाए हुए बैठी हैं लेकिन आज लोगों को ना तो किलो में रूची है और ना इनके इतिहास में उनके लिए बस एक पत्थर की इमा है जो बस खड़ी है तो दोस्तो यह था चोटा सा वीडियो फिरोजशा कोटला फोट के उपर तो कैसी लगी है वीडियो और कैसी लगी इसमें दी गई जानकारी कोमेंट में जुरू बताइएगा आगे भी ऐसी वीडियो लाता रहूँगा देखते रहिए पियस मेले झाल